तृणमूल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व रेलवे मंत्री मुकुल रॉय बुधवार को अपने आवास के बाथरूम में गिरकर बेहोश हो गए थे। उन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती कराया गया था। फिसलने के कारण उनके सिर में चोट लगी थी, जिसके कारण उनकी हालत स्थिर लेकिन गंभीर बताई जा रही थी। हालांकि एक अधिकारी ने अब उनके स्वास्थ्य को लेकर अपडेट दिया है। उन्होंने बताया कि मुकुल रॉय की हालत अभी भी गंभीर है। उन्हें ICU में रखा गया है। अस्पताल प्रशासन ने उन पर 24 घंटे निगरानी रखने के लिए चिकित्सकों की एक टीम गठित की है। अधिकारी ने कहा, मुकुल रॉय की हालत गंभीर लेकिन स्थिर है। हमारे डॉक्टर दिन रात उनकी निगरानी में लगे हुए हैं। बता दें कि तृणमूल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मुकुल रॉय न्यूरोलॉजिकल परेशानियों से पीड़ित है। उन्हें होश खोने से पहले उल्टी भी हुई। इससे पहले मुकुल रॉय के बेटे ने मीडिया से बात की थी। उन्होंने कहा, घर के बाथरूम में बाबा गिर गए, उनके सिर में चोट लगी, उन्होंने उल्टी की और फिर होश खो दिया। हम उन्हें अस्पताल ले गए। कुछ महीने पहले भी मुकुल रॉय को तबीयत खराब होने के बाद कोलकाता स्थित एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। तब मुकुल रॉय ठीक से खाना नहीं खा पा रहे थे। मुकुल रॉय डिमेंशिया से पीड़ित है। वह 2017 में भाजपा में शामिल हुए थे। उन्होंने 2021 के विधानसभा चुनाव में उत्तर कृष्णानगर निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल की थी। हालांकि इसके बाद वह टीएमसी में वापस शामिल हो गए। बता दें कि मुकुल रॉय मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बहुत ही करीबी और तृणमूल कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक है। मुकुल रॉय का जन्म उन्नीस सौ चौवन में पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले के कांचरापाड़ा में हुआ था। उन्होंने अपना राजनीतिक जीवन युवा कांग्रेस से शुरू किया और ममता बनर्जी के करीबी बन गए, जो उस समय युवा कांग्रेस की नेता भी थी। बाद में रॉय और ममता बनर्जी ने अन्य नेताओं के साथ मिलकर जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में कांग्रेस से अलग होकर अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस का गठन किया। इसके तुरंत बाद रॉय को नई दिल्ली में पार्टी का चेहरा बनाया गया। उन्हें 2006 में पार्टी का महासचिव भी बनाया गया। मुकुल रॉय ने 2001 में अपने चुनावी करियर की शुरुआत की थी। मुकुल रॉय को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी का करीबी सहयोगी माना जाता है।